क्राइम पेट्रोल सतर केस नए अध्याय में आपका स्वागत करती हूं हमारी सोच और अंतरमन्द की दुनिया अक्सर हमारी असल जिन्दगी से अलग होती है कई बार तो हमारे सपने और हमारी इच्छाएं इतनी बहु मुखी होती है कि हम एक जिन्दगी में कई जिन्दगियां जी रहे होते हैं हर जिन्दगी का अपना एक कद अपनी एक सीमा होती है औरतों के अलग संगर्श होते हैं पूर्शों की अलग चुनोतियां होती है लेकिन ना कोई पुरुष औरत की और ना कोई औरत पुरुष की जिन्दगी जी सकती है लेकिन इस केस की व्यथा आपको इस तरह हिला देगी कि आप यकीन नहीं कर पाएंगे कि क्या किसी की जिन्दगी का स्वरू इतना विक्राल भी हो सकता है ये बिस्तर की सिल्वटें, ये तूटी चूडी के टुकड़े, ये चपल, ये पायल, वो कमरे की खिड़की, खिड़की से आने वाले तूफान का शोर, और शोर के बीच है, मौत की गहरी खामोशे, लेकिन मैं सिर्फ एक जिन्दालाश हूँ, तुम्हे और लेता हूँ, तो जिन्दा हो जाता हूँ, जुक करेंगा हुँ, फिन्दाश हुआ तुम्हें, सเृb गव, गव, तुम्हेंन जीद एगी ज कया हुँ, गव, गव, गभ डिख गभग्यों, गभग। एक पुलिस ओफिसर होने के नाते मैंने कई नाकुछ जनी चबा देने वाले केसे सॉल्ट किये मेरे काम करने के तरीके मेरी बाहदूरी के लिए मुझे बहुत से मैडल भी मिले लेकिन कुछ केसे ऐसे होते हैं चो मेरे जैसे पुलिस ओफिसर को भी सेल्फ डाउट में डाल देते हैं ये केस भी बिल्कुल ऐसा ही था इस केस की खोईवी कडियों को जोड़ते वक्त कई बार मेरे मन में ये समाल आया कि क्या मैं इस केस की को सुल्जा पाऊँगा एक्शुली ये केस अपने आप में इतना विचितर था किस केस को केस स्टडी बना कर पुलिस अगेड्मी के करीकुलम में चोड़ दिया गया आप वुट से ये केस मेरे करीयर के वन ओफ दफेस्ट कैसेस में से एक था ये आपकी चाहते है ये सब क्या है अरे जेंटर नहीं बदला है सिफ लूप बदला है आप खोश में तो है अफिस के लेट हो रहा है भी आके बात करता हूं आप ऐसे ही अफिस जाएंगे क्या सुनिये सुनिये अजा ये कौन था वो अपके देवरी थे संचित बेया आप ऐसे संचित बेया पहले गन्नो बुजरा और अब संचित ऐसा बढ़ताओ कर रहा है ये अचनक से हो क्या रहा है ये सब माजी मैंने संचित जी को पहले भी हमारे कमरे में बंदी लगाते हुए देखा था और इस बार तो उन्होंने हदी कर दी मुझे तो लगता है संचित ब्या में कई गन्नू की आत्मा तो नहीं है लटे का क्या कुछ भी बोले जा रही है तेखो अगर कोई आत्मा का चक्कर वक्कर भी है तो गन्नू की आत्मा उसे लड़की क्यों बनाएगी मुझे तो नहीं कोई मेंटल डिसॉर्डर लग रहे है तरीता वो तिरदेव इंटरपाइस के रिपोर्ट संवेक्ट करने से तुमें कितना डाइम लगेगा वो फाइल तो मैंने संचीत को दी थी मैडम लेकिन आप कॉन है जो मुझे से पूछ रही है मजाग बनतो हो सरीता मजाग तुम कर रहे हो किसी ब्यूटी कॉंटेस में पार्टिसिपेट किया है जो ये रिहर्सल चल रही है साड़ी चाहिए तो मैं दूँ पटा तो पटा तो पटा इस चल लगे है ये उव देखे दूँ पापा का इमूँ दिखाने लाइक छोड़ा है उसने मारा क्यो मज़ा पुड़बार है ये जो की कुछ हो रहा है ना पापा इसके जिम्मेदार आप है मेरी वजह से कैना क्या चाहता है तू आपको नहीं पता मैं कि पापा इसके ना होश उड़ गए ये क्या ये हदाईत प्रसकत और संबल जा और ना अच्छनी होगा देखो ये मैना अपने पूरे होश में अपने जैसा भी हूँ ना मैं जैसा भी हूँ तो तो मेरे हाल पे छोड़ता संचित बातिका तुझे मजाक लग रहा है है झी कि युझे में वेड़ रहा है युझे में जैसा युझे कि वेड़ सुम्टर युझे कि युझे में प्रफण प्रफ़्स प्रफ़ वेड़ लटीका? पर संचित हमेशा से ऐसा नहीं था उसके जीवन का एक और परिवेश भी था यार एक तो कानपूर कर ट्राफिक इतना हो गया ना सांस लिना मुश्किल कर रहा है एक्स्क्यूज मी? ऐसे कैसी चेप हो रहे हो? क्या मैं आपको जानती है? सुरी यार मैं थोड़ा लेट हो गया पड़ मैंने ट्राइग किया था अने कि इस इन फिल प्राफिक रहे हो एक बैट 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 तक घुस्सा भी बटती है यार मैं तुम्हारे लिए स्पेशल गिफ्ट लाँ हो तुम्हे क्या लगता है ये गिफ्ट भी देकर तु मुझे मना लोगे मना भी लूँगा और शादी भी कर लूँगा और शादी के बाद हो सकते हैं हमारे एक दो तीन चार बच्चे हो फिर अच्छा मतलब मुझे बेब से बहनजी बनाने की प्लानिंग है मैं पहले ही बता देती हूँ शादी के बाद ना मैं अपनी जॉब नहीं छोड़ने वा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है पक्का पक्का आपको कुछ बोलने का फायदा तो नहीं है लेकिन मैं जानता हूँ पुझा यह सब करके मैं तुम्हारा दिन दुखा रहा हूँ ना पर मैं मजबूर हूँ ऐसी कौन सी मजबूरी है आपकी आपकी वाइफ हूँ एटली साब मुझे तो बता ही सकते है ना एक सपना देखा था मैंने कैसा सपना बहुत पूरा सपना पापा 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 यह हुआ पापा अपने खेतों में आग लग गई क्या हाँ पापा सारी के सारी फजल जलके राग हो गई एव अगवान कौन से जर्म का बदला ने रहा है नुकसान पर नुकसान हुआ जा रहा है पापा जब घर का मर्दी अपने हाथों में चूडिया पहन के रहेगा तो पनोती तो लगेगी ना जब भी मेरा नई थाने में ट्रांसफर होता है तो पेंडिंग केसों की फाइलों का एक बड़ा सा पुलिंदा मिलता है इत्ते हैं गोर इस थाने में मुझे कोई भी पेंडिंग केस में पुश्य क्या हो अकमार राइट को ले लिया सर उस राज़ते से जाना ठीक नहीं कहते हैं मार चुड़े लगा साया पीशे क्या बगवास करता है सर दरहसल बात यह है कि इस इलाके में पिछले कई दिनों में कई मौते होंगे और सर एक परिवार के तो दो मेंबर के पहली मौत की तो कोई रिपोर्ट नहीं हुए थी लेकिन सर जब दूसरी मौत होई तो हमें थाने में एक अग्यात आदमी का फोना आया थी उसने कहा कि एक लड़की का मरडर हुआ हालो एक मैठ लुकिए अपलोगי। I am sorry, लेकिन आप लोग अभी लाश का अंतिम्स अंसकार कर सकते हैं क्या Chief? ऐसा क्यों कहरें retirज ऩिसर आप पहले ही बहुत देरा देखिए आप लोग हमारी बात यह कौन है? यह मेरा छोटा भाई है, संचिप सर उस घर में सब कोश है जिए लाधिका गवाई, संचिप काफी लंदे टाइम से औरत के वेश में रहा था लाधिका का पोस्टमाडम हो था? जी सर, लेकिन सर पोस्टमाडम रिपोर्ट में भी यही आया था कि उसकी सदेंड है, हाट अट अटक के कारण है जिस वज़े से यहां पे अफ़वा फैल दे, कि उसने किसी चुडेल को देखा होगा वाट नॉलसेंस सर, लतिका के भाई के बारे में क्या बता रहे था तुम? यह और तों के भेश पर रहता है क्या है सर? क्या पहना है? मैंनी जानता तुम यह सब क्यूं कर रहे और क्यूं अपना मजाक उड़वा रहे पर तुम्हारी वज़े से मेरे ओफिस का माहौल भीगड़ रहे सर, यह मेरे मजबूरी है आप ही बताएए, सर आपने मेरे काम में कभी कोई कमी देखिया सर, मेरा पहनावा मेरी परसनल चॉइस है लेकिन सर, मैंने इस ओफिस में हमेसा दिल लगा कर काम किया है इसलिए इसलिए मैंने तुम्हारा पिछला ट्रेक रिकॉर्ड देखते हुए तुम्हें पंदरा दिन का टाइम और दिया है ताके तुम पहले की तरहा नॉर्मल होकर के आफिस में आ सको और अगर नहीं आ पाएना तो I'm sorry मुझे तुम्हें जॉब से निकालना पड़ेगा जी सर तुम्हें तुम्हें बताए मेरे घर पहुच गए तुम फोन किनू उठार भी मरा तुम मेरी घर में कुछ जोगी अब मामी का यार ऐसे नाराज नहीं होते चोटी चोटी बात पर अब अगर शादी के बात भी तुम ऐसे नक्रे करोगी तो मेरे तो दिमाग की दही हो जाएगे बड़ा नाजूक दिल है मेरा इतना प्रेशर नहीं जहल पाएगा मेरे नक्रे नहीं जहल सकते शादी के बाद बीना जॉब के मेरे खर्चे जहल लो के अरे जॉब क्या मैं ऐसा बिजनेस शुरू करने वाला ना तुमारे इस घर से बड़ा पंगला होगा मारा सची और नीद तो क्या अन्मिका नमस्ते चाची ठीको मेरी खबर मतले पहले तू अपनी खबर दे एक हफते की छुटी मांके गई थी तू एक मैने के बाद आ रही है तू देखो चाची जी बुरा मत मानना लेकिन जब से सुना लटी का दीदी ने चुड़ायल देखी थी तब से डर सा बैड़ गया था लेकिन अपेट तो पाल नहीं है इसलिए आ गई अच्छा वो किर्ति भाबी नहीं दिखाई दे रहें बहार गई है वो तू अपना काम कर दिव्यांशू अरे छोड़ो ना छोड़के तो तू चली गई मुझे और मुझे छोड़के कोशिक को पकड़ लिया तूने दिव्यांशू बात समझें की कोशिश करो भाया पर बहुत बड़ा करजा था उस परिवार का इसलिए मुझे उसके पल्ले बान दिया लेकिन तुमसे वफा अभी तक निभार ही हो ना कौशिक को छूने तक नहीं देती अच्छा अरे यहां इतना खून कैसे भाई फिर से कोई मौत हुई क्या अरे हां भी हां यहां पर मेरा मुरूगा मरा हुआ मिला है का? मतलब वो चुड़ जानवरों को भी नहीं बखती हर दिन इस घर में कुछ-थे कुछ कांड होता रहता पता नहीं है यह चुड़ किस-को मारेगी क्या हुए यह अरे वो कोई ओर चुड़ेल नहीं, इसी का बेटा है, ए बहुत हो गया तुम लोगों का, सारे हिलाके में देश्टाथ पहला रखिये, निकलो वलना यहां से, तू हमें हमारे घर से निकाल लियागा, आरे मैं तुम सब पर तेल निकाल जूगा, अरे मुर्गा खोया है मैंने मुर्गा, छोड़ूँगा रही, यह अरे से पहले कि यह किसी और को मा डाले, ए चल लिकल, ए ए घर, जल, माल डाल, माल दे यहां चोड़ूँगा नहीं मैं किसी को भी, बेटे-बेटी तक पहुचा जूँगा, पनिकल, देख लूँगा यह किको, पेट ले ना, देख रह अगर कोई खून खराब नहीं हुआ तो जाने दे, वैसे भी वहां का रोज का काम है यह, क्या हो, अनुगा, कुछ नहीं सर, वो कॉंस्टेबल शाम पैट्रोलिंग पे साथ उसे पता चला कि उस महले में एक मुर्गा मर गया है, चुड़ल के पिको, तर अब महले वाले आल काम है बात कुछ हो ले है, जो दवाई लिखी है वह आप दे दीजी, कर दो, सुछ यह, कौन ऐसा करोज की चला गा तुछ की चला गया, वही है, वहाहा, आत्मा है, महा, शो अपै क्या कर रही तो हू यहापे, वहा बाने देने आई थी, रहाखी यहां पै और राश्क्री कलाना, जाजादी मान.. वह अबता है मा, वह सबone को मार देगी उसके देने लतिका को मार रहा है मान जब को मार देगी ओ Любल करेणि Landeskota वह म्दम, तहाँ नज़े चुरा के भाग रहे हैं मुझे मुस्य क्वाइदा है तुझे वो लतिका तो अपर पहुँच गई ना अब आगे कोई काम नी करने वाली मैं ते रहा सुन तुछ से कुछ करवाना भी नी है ठीक है मेरे पैसे निकाल कौन सा पैसा चल हट मेरे पैसे दे जादा चर भी चड़ गई यह तेरे गो जिस रात लतिका की मौत हुई थी उसके अगले दिन से ही घर की मेट जयाँ ने काम पर आना पना जयाँ सर फैमिली ने बताया था कि वो छुट्टी लेकर गाउं गई थी मैंने जयाँ से फोन पे बात की थी उसने confirm किया कि वो छुट्टी लेकर ही गाउं गई थी, वो गायब नहीं हो थी, फिर लटगा की पोस्ट मोड़म रिपोट आने के बाद किसी पर शक करनी कि कोई गुंजाईशी नहीं बचे, कोई चुडायल देखके हार्ट अटेक से मर जाए, यह कहानी हर्पटी लग रही ह सर, वहाँ पे मुर्गा ही मर रहा था, लेकिन जब मैं लोगों से बात कर रहा था, तो लोग आलोग के परिवार को वहाँ से निकालने की बात करने लगे, सर, वो लोग आपसे मिलने की जिद कर रहे है, फिक, परगाम करता हूं गया, देखकर अच्छा लगा, अभी तक जं साबित करके दिखाए, देख, मेरा सगा भाई है, इसलिए चुप बैठा हूं, वर्णाप, तो बड़े भाई होने का फर्ज निभाई है ना, देदीजे मुझे जो चाहिए, बाभाई होने का फर्ज निभाऊं, साब आप लोग ही कुछ किजिए, कुछ उडेल और कोई नह आतमे ही करता है, सारे इलागे में लोगों बाग डरे हुए है, आप उन पर सक्ति बरती है, तेखें, अभी आप लोग अपने अपने घर जाएए, मैं देखता हूं, ठीक जाप, पापा, पानी लिजे, पापा, किसने किया आई है, पापा, बता क्यों ने रहे, किसने किया आई है, शुक्रमनाओ कि जान बज़के, उस आतमा को गंट्रूर कर लिया मैंने, तो अपनी बखबास बंद कर, कौशी किसको लेया, किसी दिमाग के डॉक्टर के पास, आप बात मानू में इतना, इस बच्चे का फ़ड़ा दिमाग खिसक गया, और कोई बात नहीं है, पामी, फादी, आड़े, फिछाडी, पामी, पामी. इस बादी, आप हमारा काम करने दिजी है, और पेले ही बिखेगी क्या आपके बात्ये पर चोट के से जिए, क्या हमारे आने से पहने किसी के साथ आपर दगड़ा हूआता है? नहीं सर, कोई जग़ा नहीं आप मेरी बीभी है सर, मोजे अब सब्सक्राइब शर्ख के आप अप अपने जा से से करे इंजरी नहीं है। लेकिन परिवार में धीसरी महोड है। जो पूल लटीगा के के से मिनार है, आप मान रहे हैं, वाद रहे हैं। हमारे यहां रहते हैं फिर लाश मिली है, हम इसको बिल्कुल लाइटली नहीं ले सकते हैं नहीं सर्थ मैं अभी पहले किसी भूद पर परोसा नहीं करता था आमें बहले एजुकेटेट मैं अफटान में भी है लेकिन.. देकिन ऐसा क्या हुआ जो तुमने इस तरह से जनाना भेष्मेर ना चुडू करती है यह सब मैंने अपने परिवार को बचाने के लिए गिए तांगे उन्हें को आचना है पिसमी मातो चली गई तुमारी यह उपाय उपाया कैसे सूचा तुमें? कोई तांत्रिग्वान तिक नहीं है सा आप लोग मुसामाज के निदेवार सिभावना अबर गर वार लोगो बचाना चाना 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 सब.. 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 एक गंडा पहले तो सब कुछ ठीक था मामी पूजा करने बैठी थी यह सब.. यह सब क्या हो गया मुझे.. मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है सा आपके घर में जो मेट काम करती है.. वो कहा है? जया.. सब मामी पूझा करने बैठी थी.. जया.. तो कभी चली गई थी सब मैंने जया के CDR निका ले तो उसमें राजन नाम के लड़के का नंबर मिला.. और सप्राइजिन गात ही है.. कि मैंने पहले जब लटिका के CDR निकाले कुछ.. तो उसमें भी इसी राजन का नंबर मिला था.. हे को रही एफ यह राज оз嗎? यह लुझा का कॉलीच का दोस्त है सार.. लुझा की मौथ के वखत.. मैंने इस से भी इंक्वेर की थी.. लुझा की मौथ से पहले.. अखरी बाद तुमारी हुई थी ति Infrast. यह जो इसने गाता कि लिगा के साथ इसका इसका लिल रहा है लिगन सर豫 этот को सवामत्र के इस describes उठाला फाल प्ले तंद मिला ही नहीं था लिकिन लफ यह की घर की मेल लफ लफ अज़ुन कि ठीचमें इन सब सवालों को जोड़ने की कोशिश निंगे तुम्हें, पर निम्हें, बोस्माटम रिपोर्ट चाहे कुछ भी थी, पर इन सवालों को कैसे नजर अंदास कर गए? बलाओ जया को, और आजन को रूँ. अभी अभी माजी की मौत हुई और तुम केरो कि तुमसे मिलने आजाओ, अभी कैसे नकल सकती हूँ मैं? देख, बहुत कुमारी है तुम मुझे, ये कांड ओने से पहले भागाना था न मा से? अपनी अकल लगाना बंद करो, अगर मैं भी घर से भागी ना तो पूरा शक मुझ पर आजाएगा, समझते क्यों, हाँ, ठीक है, ठीक है, देख लेना, हाँ, ठीक है, ठीक है, अच्छा, इससे बात करे थी? भाई से, मेरे भाई को ना माजी की मौत का सुनके बहुत बड़ा धक्का लगा है, पर वह भी कौलकता मैं ना, वह आ नहीं सकता साफ मैंने कुछ नहीं किया, वो तो राजन मुझसे लट哪裡ğa के पहने वे कपड़ मंगवाना चाहता था, इसलिए मुझ से मिला था, और साफ मैंनो इसे लटीका के पहने वे कपड़ ला कर दिये थे बस लटीका के पहने वे कप्ड़े, क्यों? साब मुझे नहीं मालू, उसने मुझे पैसे दिये, और मैंने लटिका के कपड़े चुरा कर उसको दिये थे, साब मैं सच बोल रही हूँ, इसके लावा में कुछ नहीं जानकी साब देखो अगर साब चुछ बिचुछ राजन गाइब हो गया, यह जूड बोल रही है कहा है राजन? नहीं है राजन? पहला है राजन? अंकल! राजन? अंकल! यह विद्धी जान? अंकल, मेरी बात समय को आप बहुत भुश्या है राजन? यहां तुझे उपनी नाक देक कटॉने दूगा! अग्षिक्षा जाओ!! मारा उसा! सर, लटिका की माँ शांती की पोस्टमारण रिपोर्ट के मुताबिक उसकी मौथ हार्ट अटेक से होी है बॉडिमें ड्रग पोईजन कुछ भी नहीं मिला है इस report के basis पे इसे भी murder case नहीं माना जा सकता सर लटिका की पॉस्ट मार्टन reward भी बिलकुल ऐसी ही थी मतलब PT की तरह मा भी मरी जिया सर और अब तो मौले में ये boundary है कि लटिका की तरह उसकी माने भी किसी चोडल को देख लिया होगा और उसने अपने प्रांट छोड़ दिये ये case जैसा दिख रहा है ना जैसा है नहीं मुश्कल तो यह है ज़र कि अब किस basis पे हम इसे एक murder case मान सकते है ये भी कम suspicious नहीं है कि बेटी और माम जिपकि दोनों में से किसी को भी heart की कोई problem नहीं थी अगर हम मान भी लेंगे ये murder नहीं है तू राचन? राचन क्यों बैद? सब सर मैंने अलोक के परिवार के बारे में सब कुछ बता किया सर तीन साल पहले तक वो लोग शहर में रहते थे सर वो लोग वहाँ पे एक joint family में थे जिसमें अलोक और उसके छोटे भाई शाषवत का परिवार सर अलोक और शाषवत ने एक बिजनस शुरू किया था सर अचानक से अलोक अपने परिवार को लेकर बिजनस और शहर दोनों छोड़कर गाउं में आ गया और वहाँ आकर खेती बाड़ी करने लगा अलोक का अपने भाई के साथ कोई जगड़ा सर ऐसा लग तो रहा है क्योंकि सर अब वो बिजनस अलोक के छोटे भाई शाषवत के नाम पर लेकिन सर एक बात बहुत अजीब इछले एक साल में अलोक के खेतों में खड़ी फसल जला दी गई है सर उसके खिलाब आलोक ने कभी भी कोई कंप्लेंट फाइल नहीं किया कर दो कर दो कर दो कि अब आलोक के छोटे भाई के बारे में सब कुछ पता करें और आलोक से भी मिलना होगा सब्सक्राइब कर दो के पास एक लाश मिली कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि इसके पेट को बुरी तरह से नोच के भड़ा गया सर असपास काफी जंगली रिया है को सकता है किसी जंगली जानवार नहीं कि कुछ आनवन नहीं बलकि हमें बठकाने की चाल भी आ सकती है कि आलोक के घर में चौथी मौद है कि कुछ बढ़ा गया है वसल के बीज लेने गया था कोशिक और अचानक से ही अचानक से कुछ नहीं हो रहा है आलोक जी जो भी हो रहा है पिछले एवद्विर साल से हो रहा है पहले आपका छोटा बेटा गर्लोग आप किसी पर शुक भी जाहीं नहीं कर रहे गमूल लतिका और शांती की मौत में तो शक करने जैसा था क्योंकि वो घर में रहते हुए ही आपकी बेटी लतिका का एक राजन नाम की रड़के के साथ अफैर चल रहा रहा है और राजन आपकी पत्मी की मौत के बाद से गाया गए नहीं मेरी बेटी लतिका का किसी लड़के से अलूजी क्यों आके मुंदे बेटे हैं आप कहीं अजया तो नहीं कि आप जानते हैं कि यह सब जो हो रहा है उपका मचला बेटा संचीत कर रहा है आप उसको पचानी की कोशियों सब रहा है नहीं नहीं ऐसा थी है साब और आपका छोड़ा भाई साश्व उसके साथ तो आपका जगड़ा भी बाद है उस पर भी शेक्न ही आपको पहले नहीं था लेकिन अब ख्याल आ रहा है कि शायद उसने ही कौशिक को जबकि उसने जाल साजी से मेरा पूरा व्यापार अड़क लिया आपका बेटा संचिर किसकी आत्मा की बात करता है यो तो प अगर आप हमें नहीं बताएंगे तो हमें संचिर से हमारे तरीके से उड़वाना पने हैं सर आप मेरी बात सुने सर अब बेफुजूल उठा के लाएं सर संचिर देख यवी बुच्छना तेरे से सर सच बोलना में तैसी रास लीला रचे की तेरे साथ तेरे हाथ पार सब करना मार दो मुझे, एक काम करो साथ मुझे मुझे बैसी इस आत्मा नहें चोड़ना नहीं है कोई जिस आत्मा पुझाने चो फिली नहीं सबनाना तो और सब्सक्राण को मार देगी ऑ पर तुछ असे तयार होके बहुत दिनों से खुम रहे हैं फिर भी एक एक मर रहे हैं तेरे परिवार में लोग कर यह सा तो नहीं है कि तुई मार रहा है सब जाए जाती है कभी कभी सब जैसे जैसे सब्सक्राइब तैहर ने में यह अंगुठी पहना भूल या यह कान का पहना भूल गया यह लेकिन अब सर् सब याद रहता है सर मैं अभी अभी सब सेफ है सब्सक्राइब अभी कोई नहीं मरेगा फॉरेंसे का माना है कि वो नाकुनों के टुकड़े किसी जानवर के नहीं बलकि इनसान के हैं लेकर यह भी तक कंफर्म नहीं हमें इस केस के हर पहलू को इन्वेस्टिगेट करना होगा उसके बास सब कुछ कंफर्म हो जाए ना तो मैंने अपने बड़े बाई अलोक के आत्मावादमा का चक्कर अचा तुमने है मैं ऐसा क्यों करूंगा तेवर बहुत हैं साश्वत के इसा कॉंफरेंस दिखा रहा है जैसे इसके इखलाब कुछ साभी तो नहीं हो पाएगा पता कर जिदिन कोशिका मटर वा था यह यह इस से जोड़ा को यादी उस एरिया में आता के जैसर लेकर इसमा मुझे एक और एंगल देखा दिया रहा है इस कीटि के सीडिया देके मैंने कि दिव्यांशू नाम की लड़के के साथ काफी तच में थी है कौन दुव्यांशू शादी से पहले कीटि के साथ इसका अफेर चल रहा था और शादी के बाद भी पती के बुलाई ये वड़े साब ने बुलाए किरती भावी तो मार्केट गई हुए ये किरती अचानक से गाइब हुए उसका फोर मी बंदा रहा है पर दिव्यांशू उसका पून चानुए उठा उसको वही बताएगा कि किरती कहा गाईब हुए ऑके साथ मैं मानता हूं कि मे से लेकर कीरती के माईके और उनसे जुड़े हर इंसान को पुलीस खंगाल चुकी थी लेकिन किरती के गायब होने का रहस्य पता ही नहीं चल रहा था वहीं लतिका के बॉइफरेंट राजन के गायब होने की पहेली भी पुलीस को उल्जा रही थी आलोक का भाई शाश्वत भी प्राइम सस्पेक्ट था लेकिन एक के बाद एक हो रहे इन कतलों का राज और भी गहरा होता जा रहा था अफवाएं और भी गर्म होती जा रही थी कि ये कतल कोई इंसान नहीं कोई आत्मा कर रही थी सर पापा रात पर रोते रहे उन्होंने रात को काना भी नहीं खाया मैंने कभी सबने में भी नहीं सबचा था कि बापा सहर का लेंगे तो तुम यह क्लेर कर ओए है कि आत्या एं इस कुछे कर रहे हैं थाक इसका तो यह बिचानी क्यों soprat खानन बोलो, सर अम लोग राजन को खांडवा में जून रहे हैं, अपने खबरी से इंफोरमेशन मिली है कि वो पासी के गाउं में अपने एक डोच के गर चुपा हुआ है साब, मैंने कुछ नहीं किया साब, मैं तो लतिका से प्यार करता था फिर लतिका के कपड़ों के साथ कौँसी अवस पूरी करा था था, वो कपड़े तो मैंने इसलिए हासिल किये थे, ताकि लतिका को हासिल कर सको, उसने मेरे से बेक अप किया था साब, फिर एक दिन मैंने इंटरनेट में वशी करन विधा के बारे में पड़ा, उसमें लिखा ऑप किसी के कुपड़ों से उसको वशीभू्ध कर सकते हो जब वशीभूध नहीं हुई कमार दे व और उसके बद उसके घरवालों को भी नहीं साथ, मैने किसी को नहीं मारा ये राजन संजिस से काम अजीव नहीं है पता करो जाजन गा किसी तांतिक वादिक से कोई चक्कर है कि ओके सर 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 यह आलो की पोस्ट मोड़म रेपोड़ रेपोर्ट के मुताबिट उसकी मौस जहर खाने से ही हुए अभी यह जहर उसने खुट खाया या किसी नोसे जबरदस्ती खिलाया बस यह कंफर्म ने कि उस वक्त घर में सिफ दो लोगते है संचित पर पुजा कि काम इन दोलों ने किया होगा शाथ कोई बाहर से आया अभी तक यह एंक्वाइरे में है वहाँ किसी संदिक्ति के देखे जाने की इंफोर्मेशन नहीं मिलिया से पर मैंने संचित के बार में पता किया आलोग जब शहर में रहता था तो संचित उनके साथ नहीं रहता था संचित कानपूर में पढ़ा ही कर रहा था और जब वो गाउं में आया तो पूजा के साथ उसकी शादी होगा पूजा के परिवार वाले का है इतना कुछ हो गया उसके मार्गे से कोई आए? सब पूजा का परिबार नहीं है, वो अनात है, उसने मुझे बताया था पूजा अनात है? तो संचित की जिन्दगी में कैसे है? इससे भी जाधा चौगाने वाली बाद तो यह असारा कि मैंने संचित के बारे में उसके कानपूर के दोस्तों से पता किया था संचित का कानपूर की रहने वाली एक लड़की के साथ अप्रट चला था अनामी का नाम है उसका और इन दोनों ने अनामी का के पिता के खलाब जाके शादी भी किते मतलब भूजा संचित की दूसरी वाइफ तूसकी पैली वाइफ नामी का कहा है यह तुन्हे अच्छा नहीं किया वेटी उस उस लड़के के चक्कर में अपने बाप को अच्छा नहीं किया वेटी तुन्हें हमें पूजा नाम की नविकी के बारे में आपसे पुछ जान कारी चाहिए जो आपके इसी अनाफास्चों में परी बढ़ी है यह यह है पूजा जी यह पूजा यहीं पली बढ़ी है लेकिन इसकी मौत तो काफे पहले हुवी थी तर मौत? ऐसा कैसे हो सकते हैं यह पूजा पिछले तीन साल से संचित नाम के अदमी की वाइब बनका रह रही है यह कैसे हो सकता है सर इसकी मौत तो एक एकसिदेंट में तीन साल पहले हो गी थी हाँ प्यार करती थी वो संचित के साथ और उसके लिए उसने मुझे छोड़ दिया आपकी बेटी अनामिका है कहां बालो में लेकिन जब से वो उस लड़के के साथ भागी है उसकी शकल देखने के लिए तरस गया था तुम कह रहे हो अनामिका तीन साल से गायव है और मैंने अनाथ आश्म के रिकॉर्ड्स चेक किया थे उसके हिसाब से पूजा एक एकसिदेंट में तीन साल पहले हिमाली गई तो सर जिसके साथ संचित का परवार रह रहा था वो पूजा ही थी या कोई आत्मा सर शर शर संचित कि लाश में लिहा है वोट कि उसकी बीवी पूजा कोई इनसान में ही बलकि एक आत्मा थी लेकिन संचित की पहली बीवी अनामिका कहां थी और कीर्थी वो कहा ची रिकोर्द में एक नंबर है जो अक सर अनाथ आश्रम वाले एरिया में एक्टिव रहता है जाहिर सी बात है कोई आत्मा तो फोन करेगी नहीं I'm sure यह अनाथ आश्रम वाले कुछ हम से चिपा रहे है असर सर सर कानपूर पुलिस एक इंफॉमिशन में लिया जो बहुत ही चोकाने वाली है अनामे का के पिटा शिवंदू की एक और बेटी है पॉमिला जो केनेडा में रहती है और यह पॉमिला कोई और नहीं पूजा ही है यह पूजा तीन साल पहले केनेडा से इंडिया आई है और अब कानपूर पुलिस से पता चला है कि इसको दोबारा से कनेडा का वीजा मेला है और इसके सासर इसके बाप शिवंदू को भी कनेडा का वीजा मेला है मतले इस दोनों बाप बेटी कनेडा भागने की तरात में तर शेविन्दू का फोन दिल्ली के चानकेपुरी में बंद वाथ है? वो सकते हैं जो वहाँ किसी होटल में रुके हो और दिल्ली एरपोर्ट से कनेडा के लिए फ्लाइट लेने वाले हूँ दिल्ली एरपोर्ट पेलेट भेजो और चानकेपुरी के होटल में इंकुरी करो अध्वास्ट ओके सार बर्माखो विक सार दोनों बाप बेटी ब्लूस्टार होटल में रुकेते हैं थोड़ी देर पली होटल के कैब से निकले हैं कैब में जीबयारेस है सार तो ठोल है पूजा उर्फ पलोमादास तुमारी अनाथ आश्यम की डिरेक्टर से मिले हैं बताया इसमें कैसे उसमें तुमें पूजा गीत भाष्यम की क्या लगाते हैं तुम्हारी आत्मा वाली बात पर हम विश्वास कर लेंगे तुम मुझे अंदर करवाना है यह जाती हो क्या करजा कुछ नहीं होगा सोच लो माला मालो जाओ लो तुम्हारी तरहातु तुम्हारी बादा अनामिका वह भी संचित की प्रफे लेकिन लेकिन एक धोगा भी आता संचितने उसे, अनामिका से शादी को और फिर उसे छोड़ कर चला गया अनामिका मेरी बात समंझे, कोशिश करो यार, एक तुम छोड़ी जोड़ी बात पर गुस्ता हो जाती हो, मेरी चाचा ने पापा का बिजन सतिया लिया है, अभी पापा ओल्लेडी टेंशन में कैसे बता हूने कि हमने शादी कर लिया है, मैंने तुम्हारे लिए अपने पाप दे रहा था, संचित की वज़े से मेरी बेहन ने सुसाइड किया था, इसलिए मैं संचित से बदला लेना चाहती, और पलोमा ने मुझे कॉल कि और सब कुछ बता दिया, और फिर हमने एक प्लैन बराया, और प्लैन के अकॉड़ी, मैं इंडिया आई, पूजा बनकर संचित की लाइफ में एंट्री किया, संचित कहता था कि इसको आत्मा दिखाई देती है, कैसे? यह भी मेरा ही आइडिया था, मैंने कर्तब करने वाली लड़की को हायर किया था, कर्तब करने वाली लड़की? हाँ, क्योंकि मुझे एक ऐसी लड़की चाहिए थी, जो पूर्ती से अपकर के एक जगे से दूसरी जगे जा सके और संचित को लगे कि अनामिका की आत्मा है हाँ पुझा पुझा यहाँ पर कडिये एक यहाँ इसर फी से निए है कोई दिला दिया ठाकि उसे अना मिका की आत्मा दिखाई दे दिए और फिर उसके भाई को ख़तम कर दिया करनू मरा तो जूटी अनामिका की आत्मा का साया संचित से कहने लगा कि अगर वो औरत बन कर रहेगा तो वो और उसकी फैमिली मरेंगे नहीं, जिन्दा रहेंगे हाँ, क्योंकि मैं पूरी दुनिया के सामने संचित का तमाशा बनाना चाहती थी उसकी पूरी फैमिली को खतम करके अगर आपको लगे कि यह सब कीड़ती ने किया है आलोग और संचित को भी तुमी ने मरत मारना तो मैं उन दोनों को भी चाहती थी पर पहले बाप ने सुसाइड की तो काफी किया तुम्हें यह सब करने के लिए जाहिर सी बात है बहुत सारे पैसों की जरूर पड़ी होगी उसका अब इंजाम हो गया था जीवन राम मिल्डर उस गाउं में एक हाउसिंग उप्डेक्स लणने चाहता था लेकिन अलोग समयत दाओं के सारे लोग अपनी जमीन बेशना ही नहीं चाहते थे मैंने बिल्डर को यकीन दिलाया कि मैं इस इलागे के सभी लोगों को यकीन दिलाऊंगी कि यहां पर भूत है सभी अपनी जगे छोड़कर चले जाएंगे बिल्डर को मेरा प्लान पसंद आया सो उसे मेरा ये प्लान पैनेंस कर दिया इस केस की कहानी अपने आप में किसी सस्पेंस थ्रिलर नॉवेल के प्लोट से कम नहीं है लेकिन अपराद की योजना बनाने वाला दिमाग भी अक्सर अपनी कल्पना को एक हकीकत की शकल देने की कोशिश करता है लेकिन कहते हैं न अपरादी चाहे जितना भी शातिर हो क्राइम नेवर पेज अब मैं सोनाली कुलकर्णी आपसे विदा लेती हूँ फिर मिलेंगे एक ऐसे ही चौंका देने वाले केस की साथ क्राइम पेट्रोल सतर्क में तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखिये आप जानते हैं हम सब एक मुश्किल दोर से गुजर रहे हैं कृपिया मास्क पहने सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें और उची दूरी बनाए रखें देखते रहे हैं क्राइम पेट्रोल सतर्क जाए हिन